हेलो बच्चों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने परिवार Rojgar with Ankit में। तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग अच्छे होंगे, बेहतरीन होंगे, लाजवाब होंगे, एकदम बिंदास होंगे और बहुत बेहतरीन तरीके से दोस्त आप लोग अपनी पढ़ाई को कर रहे होंगे। तो एक बार सभी दोस्त बताएंगे कैसे हैं आप सब लोग, कैसे हैं आप सब लोग, कैसे चल रहे हैं आप लोगों के हलचल, कैसी चल रही है आप लोगों की पढ़ाई। विकास कुमार, वीरेंद्र, स्वाति, सुमित, अंकित, हर्ष, करण, सनी, संकेत, पल्लवी, नीतीश, अमित, मानसी, कपिल, हर्ष, सीपी चौधरी, गुड़िया, क्रांति, कोशिंदर, विष्णु, आरडब्ल्यूए की फैन, अर्चना पाल, राहुल राठौर, चंद्रा पाल, नेहा, सचिन, अर्चना, सबनम, सविता, नेहा, आकाश, भोजपुरी, मीनाक्षी, अंशिका, ब्रजेश, शैली सिंह, सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार, सभी को राधे राधे, सभी को दोस्त जय हिंद। तो एक बेहतरीन सा टॉपिक लेके मैं आप लोगों के सामने हाजिर हूं। आज शुरू करने जा रहा हूं बेटा रेस। रेस यानी दौड़ के क्वेश्चन। अगर आप अब के एग्जाम की बात करोगे कि अब ट्रेंडिंग में क्या बने हुए हैं, तो अब ये टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाने लगे हैं। कुछ टाइम पहले तक यहां से क्वेश्चन नहीं पूछे जाते थे, रेयर केस में यहां से क्वेश्चन पूछे जाते थे, लेकिन अगर पिछले कुछ टाइम से बात करूं तो लगभग लगभग हर एग्जाम में आप लोगों को जो है रेस का क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। तो टॉपिक तो अपने आप में इंपॉर्टेंट बन जाता है, टॉपिक इंपॉर्टेंट भी बन जाता है, टॉपिक जो है वो इंटरेस्टिंग थोड़ा लेट से बनेगा, इंटरेस्ट उसमें क्रिएट करना पड़ेगा, तब जाके वो इंटरेस्टिंग टॉपिक बनेगा। बाकी हम लोग केवल और केवल 15-16 क्वेश्चन इस पे करेंगे, शानदार 15-16 क्वेश्चन करेंगे, आए हुए 15-16 क्वेश्चन करेंगे, और फिर हम इस चैप्टर को जो है, चैप्टर नहीं है ये एक सब टॉपिक है टाइम एंड डिस्टेंस का, ठीक है। तो घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। सबसे पहले दो चीजों को दिमाग में रखना कि रेस हर कोई नहीं पढ़ता। अगर आप पढ़ रहे हो तो आप दुनिया से इस पे, आप सबसे अलग हो, दुनिया से तो नहीं कह सकता, आप उन बच्चों से अलग हो जो रेस को ये कह के छोड़ देते हैं कि रेस से क्वेश्चन नहीं पूछे जाते या रेस हम लोगों के समझ में नहीं आता है, तो आप उनसे तो डिफरेंट हो, ठीक है। अगर डिफरेंट हो तो डिफरेंट बन के ही चीजों को समझने की कोशिश करना, कमेंट पे ज्यादा ध्यान नहीं देना है, थोड़ा सा प्रैक्टिकली सोचना है, और प्रैक्टिकली सोचोगे तो जवाब आप लोगों के सामने आ जाएगा, ठीक है भाई। तो ज्यादा हम लोग इसमें बात नहीं बनाते हैं, शुरुआत करते हैं हम, हम अपने टॉपिक से। नाम है रेस यानी दौड़ पढ़ने वाले हैं दोस्त। पहले रेस को पढ़ाने से पहले मैं आपसे एक दो बात पूछना चाहूंगा, वो बात का जवाब आप थोड़ा सा मुझे सोच समझ के दीजिएगा कि हाँ ये बात सही है या क्या है, ठीक है।
यहां से रेस स्टार्ट होती है और यहां तक जाना है, ध्यान से सुनना, ए तक रेस, रेस स्टार्ट होती है और बी तक हम लोगों को जाना है। एक व्यक्ति है जो पूरी रेस को, एक व्यक्ति है मतलब जो पूरी रेस को 30 सेकंड में पूरी कर देता है। एक व्यक्ति है जो पूरी रेस को 30 सेकंड में पूरी कर देता है और दूसरे वाले व्यक्ति को 10 सेकंड से हरा देता है, दूसरे वाले व्यक्ति को 10 सेकंड से हरा देता है। तो ये दूसरा वाला, ये दूसरा वाला व्यक्ति जो है कितने समय में इस रेस को पूरी करेगा? फटाफट मुझे बताइए। अगर ये 30 सेकंड में इस रेस को पूरी करता है तो ये दूसरा वाला जो है ये इस रेस को कितने सेकंड में कंप्लीट करेगा? फटाफट बताइए। ये जो 20 सेकंड आंसर दे रहे हैं इनके लिए ही मैंने एग्जाम्पल पूछा था। अगर ये 10 सेकंड से हरा देता है तो इसका मतलब ये 10 सेकंड पहले पहुंच जाता है। अगर ये 30 सेकंड में पहुंचता है और इसको 10 सेकंड से हरा देता है तो ये 40 सेकंड में दोस्त पहुंचता होगा, तभी तो ये 10 सेकंड से हार गया है। मतलब कि ये है कि जिसने हराया है वो पहले ही तो पहुंचा होगा, तभी तो वो जीता है। इसका मतलब अगर ये 30 सेकंड में पहुंचा है और ये 40 सेकंड में पहुंचा है, इस लाइन का मतलब है एक्स ने वाई को 10 सेकंड से हरा दिया। दिमाग में सेट रखना बेटा, प्रैक्टिकली थोड़ा सा सोचना कि जो पहले पहुंचेगा, जो पहले पहुंचेगा मेरे दोस्त वही तो जीतेगा। अगर ये 30 सेकंड में पहुंच रहा है, ये 40 सेकंड में पहुंच रहा है, तो जीता कौन है? तो आप कहेंगे एक्स जीता है। कितने सेकंड से जीता है? तो आप कहेंगे 10 सेकंड से जीता है। ये बात क्लियर हो गई। ये बहुत छोटा सा एग्जाम्पल था, उन लोगों का डाउट क्लियर किया है जो अभी 20 सेकंड जो है वो जवाब दे रहे थे। ठीक है भाई, अब सुनना थोड़ा सा ध्यान से मेरी बात को कि मैं कहना क्या चाह रहा हूं। भाई ये सुपर चैट मत किया करो प्लीज, हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट आप लोगों से, ये सुपर चैट वाला जो है कार्यक्रम मत किया करो, ठीक है मेरे दोस्त। आप अपना खर्चा बहुत सारा खर्चा कर देते हैं कोर्स खरीदने में, नेट खरीदने में, इंटरनेट मतलब रिचार्ज कराने में, कॉपी पेन खरीदने में, बुक्स खरीदने में बहुत सारा खर्चा हो जाता है। तो फिर ये सुपर चैट किस बात की है? अब ये मत कहने लगना कि सुपर चैट जी आप वापस कर दो, ठीक है। वापस करना मेरे पास मतलब इतना वो नहीं है, परमिशन नहीं है और ना मैं कर सकता हूं, ठीक है। लेकिन मैं आपसे रिक्वेस्ट कर सकता हूं कि आगे से ये सुपर चैट की कार्यक्रम जो है ये बिल्कुल बंद कर दो, बिल्कुल जरूरत नहीं है दोस्त, ठीक है। आप थोड़ी सी रेस्पेक्ट करते हो, आप बढ़िया मानते हो, वही हम लोगों के लिए काफी है, ठीक है।
अब देखिए मेरी बात को थोड़ा सा सुनिएगा। इसने कहा मान लो ये वाली रेस जो है वो एक किलोमीटर की है। एक किलोमीटर का मतलब है हजार मीटर, एक किलोमीटर का मतलब है हजार मीटर। उसने कहा उसने कहा एक्स ने वाई को 50 मीटर से हरा दिया। इसका क्या मतलब है भाई? एक्स ने वाई को 50 मीटर से हरा दिया, तो आप कहेंगे जी एक्स जब यहां पहुंच चुका था तो वाई जो था इससे 50 मीटर पीछे था। एक्स जब यहां पहुंच चुका था तो वाई जो था वो कहां था, इससे 50 मीटर पीछे था। तभी तो एक्स ने वाई को 50 मीटर से हराया होगा। तो आप कहेंगे ये बात तो बिल्कुल ठीक है। अच्छा एक चीज छोटी सी और बताएंगे, जितने टाइम में जितने टाइम में एक्स ने ये वाली दूरी तय की होगी यानी हजार मीटर की दूरी तय की होगी, क्या उतने ही टाइम में वाई ने साढ़े नौ सौ मीटर की दूरी तय की होगी? यानी जितने टाइम में ये यहां से लेके यहां तक पहुंचा है उतने ही टाइम में वाई जो है वो यहां से लेके यहां तक पहुंचा है, तभी तो 50 मीटर से हार गया है। तो ये जो कुछ पॉइंट मैं आप लोगों को बता रहा हूं बेटा, ये बहुत ध्यान से आप लोगों को दिमाग में रखने हैं। ये पॉइंटों का यूज जो है वो ज्यादा होना है, ठीक है भाई। अब एक होता है मेरे दोस्त, एक कॉमन सा एग्जांपल और मैं आप लोगों के सामने लेता हूं। मान लो ये ए पॉइंट है, मान लो ये बी पॉइंट है। आपसे क्वेश्चन ने कहा एक्स जो है वो वाई को 20 मीटर की बढ़त देता है। क्या बोला? एक्स जो है वो वाई को 20 मीटर की बढ़त देता है, यानी वाई को बढ़त दे रहा है। इसका मतलब वो वाई से कह देता है एक काम कर, तू 20 मीटर आगे जाके खड़ा हो जा, मैं तुझे जब भी पकड़ लूंगा। तो इस बात का मतलब क्या है कि एक्स ने वाई को 20 मीटर की बढ़त दे दी, यानी अपने से आगे 20 मीटर खड़ा कर दिया। वाई ने जेड को 10 मीटर की बढ़त दे दी, इसका मतलब वाई ने जेड को अपने से 10 मीटर आगे खड़ा कर दिया। तो ये कुछ जनरल चीजें थी, क्या आपके दिलो दिमाग में बैठ चुकी हैं? क्या आपके दिलो दिमाग में बैठ चुकी हैं? एक ही फॉर्मूला इसके अंदर दोस्त यूज होना है कि चाल बराबर क्या होता है, चाल बराबर दूरी बटे समय होता है। यानी अगर बात करूं मेरे दोस्त स्पीड की बात करता हूं तो स्पीड क्या हो जाएगी, स्पीड जो है वो डिस्टेंस अपॉन टाइम हो जाएगी। ये बात समझ में आप लोगों को बहुत दिन से चल रही है तो दिमाग में सेट बैठ चुकी होगी। अब दोस्त मैं कुछ क्वेश्चंस की तरफ आप लोगों को लेके चल रहा हूं, बहुत ध्यान से समझना है, बहुत प्यार से समझना है, हर एक क्वेश्चन को बेटा बहुत आराम से करना है, ठीक है। चलिए हाँ, आगे बढ़ते हैं। देखो बेटा, पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने ये रहा। देखिए फटाफट इस क्वेश्चन को पढ़िए। दिल्ली पुलिस एसआई 11 नवंबर 2022 में आप लोगों से पूछा गया है। 1200 मीटर की रेस में सबसे पहले बेटा प्यार से समझना, आंसर देने की फुर्ती मत दिखाना। रेस कितनी है? रेस जो है वो 1200 मीटर की है, ठीक है। राम जो है वो श्याम को 200 मीटर या 20 सेकंड से हरा देता है। हराया किसने है? राम ने। राम मतलब राम ने श्याम को हराया है, तो राम ने टोटल 1200 मीटर की दूरी तय कर ली है, राम जीता है। और श्याम ने कितनी दूरी तय करी होगी? 200 मीटर से हराया है, तो श्याम जो रहा होगा इससे 200 मीटर पीछे रहा होगा। यानी श्याम ने जो दूरी तय करी है वो 1000 मीटर की दूरी तय करी है। भाई ये टोटल दूरी कितनी थी? 1200 मीटर की दूरी थी। राम ने कितनी टोटल दूरी तय करी है? श्याम को कितने मीटर से हरा दिया है? 200 मीटर से हरा दिया है। तो 1200 में से 200 जाएंगे तो श्याम ने कितनी दूरी तय करी होगी? तो आप कहेंगे 1000 मीटर की दूरी तय करी होगी। उसने कहा या तो 200 मीटर से हरा रहा है या फिर 20 सेकंड से हरा रहा है। यानी कि मेरे दोस्त वो कहना क्या चाह रहा है, एक तो इससे 200 मीटर पीछे है और एक राम जो है इससे 20 सेकंड पहले पहुंच गया है। यानी कुल मिला के कहने का मतलब है श्याम जो है इस 200 मीटर की दूरी को, इस 200 मीटर की दूरी को 20 सेकंड में ही तय करेगा। यानी जब 20 सेकंड से हारा है या 200 मीटर से हारा है तो इसका मतलब श्याम जो है वो 200 मीटर की दूरी को 20 सेकंड में तय करेगा, अगले 20 सेकंड में तय करेगा, तब वो इस स्थान पर पहुंचेगा। तो बेटा मैं अगर श्याम की चाल की बात करूं, श्याम की स्पीड की बात करूं, तो दूरी बटे समय ही स्पीड होती है। तो क्या आप लोग कह सकते हैं कि श्याम की जो स्पीड रही होगी वो 10 मीटर प्रति सेकंड रही होगी? श्याम की जो स्पीड रही होगी वो बेटा कितने सेकंड रही होगी? वो 10 मीटर प्रति सेकंड रही होगी। उसने पूछा है राम की चाल क्या रही होगी। ये बेटा श्याम की चाल निकल के आई है कितनी? 10 मीटर प्रति सेकंड। अब ध्यान से सुनना मेरी बात को। उसने श्याम की चाल तो चलो आपने निकाल दी, राम की चाल कैसे निकालोगे? एक बात मुझे बताओ, राम की चाल कैसे निकालोगे? बेटा ध्यान से सुनिएगा। अगर मुझे अगर मुझे बेटा अगर मैं आपसे कहूं कि मुझे राम का समय चाहिए तो एक बात मुझे बताओ, श्याम ने ये वाली दूरी जो है कितने समय में तय की होगी? 1000 मीटर की दूरी। तो श्याम का समय निकाल लो। श्याम का समय निकालोगे तो समय बराबर होता है दूरी बटे चाल। दूरी बटे चाल करोगे तो क्या श्याम ने इसे 100 सेकंड में पूरा किया होगा?
अगर श्याम यहां से यहां तक 100 सेकंड में पहुंचा है तो क्या उतने ही समय में राम जो है वो यहां पहुंच गया होगा? तो राम ने 1200 मीटर की दूरी 100 सेकंड में तय की है, तो राम की चाल कितनी आ जाएगी मेरे दोस्त? राम की चाल जो है वो 1200 बटे 100 यानी कि 12 मीटर पर सेकंड आ जाएगी। सवाल का जवाब क्या हो जाएगा? Option number B is the correct answer. मेरी तरह आप लोगों ने भी गलती की होगी, आपने श्याम की चाल को ही आंसर मानते हुए 10 मीटर प्रति सेकंड लगा दिया होगा। हाँ, कंफ्यूज्ड हो गया पहले ही क्वेश्चन में, पहले ही क्वेश्चन में। चलिए दोबारा से सुनिए दोस्त, कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। आप लोगों को सबसे पहले ये ठानना है कि जब तक चीजें समझ में नहीं आएंगी तब तक हम छोड़ने वाले नहीं है। दूसरी चीज ये डालनी है कि छोड़ना, किसी भी चीज को स्किप करना समाधान नहीं होता है। अगर मैथ से डर लगता है तो मैथ को स्किप कर दोगे तो सिलेक्शन से बाहर कर देगा, ठीक है। मैं ये कहना चाह रहा हूं मेरे दोस्त कि आप लोग कोशिश किया करो चीजों को समझने की, ठीक है। सुनिए थोड़ा सा ध्यान से, देखो क्वेश्चन ने कहा क्या है, इसीलिए मैं क्वेश्चन कम लेके आया हूं, कम क्वेश्चन हम अच्छे से समझ लेंगे। यहां से यहां तक दोस्त मुझे जाना है, ये 1200 मीटर की दूरी है। राम ने क्या किया, शाम को दूसरे व्यक्ति को 200 मीटर से हरा दिया या 20 सेकंड से हरा दिया है, ठीक है। अब देखिए मेरी बात को समझिए, इसका मतलब है शाम जो है 200 मीटर से हारा है तो शाम ने केवल 1000 मीटर की दूरी तय की है, उतने समय में राम ने 1200 मीटर की दूरी तय कर ली है। ये बात हम लोगों को समझ में आ गई है। अच्छा, हारा कौन है? आप कहेंगे श्याम हारा है। कितने मीटर से हारा है? 200 मीटर से हारा है। या फिर कितने समय से हारा है? 20 सेकंड से हारा है। यानी श्याम जो है ये 200 मीटर की दूरी को 20 सेकंड में तय कर लेगा। ये बात हम लोगों को पता चल चुकी है, ठीक है भैया। 200 मीटर की दूरी को 20 सेकंड में तय कर लेगा तो श्याम की चाल आ चुकी है 10 मीटर पर सेकंड। अच्छा एक बात बताओ, यहां से यहां तक जाने में श्याम ने कितना समय लिया होगा? तो आप कहेंगे दूरी बटे चाल श्याम का समय आ जाएगा। यहां से यहां तक की दूरी 1000 मीटर है, यहां से यहां तक की चाल 10 मीटर प्रति सेकंड है, तो श्याम के द्वारा लिया गया समय कितना हो जाएगा? 100 सेकंड हो जाएगा। यानी यहां से यहां तक श्याम 100 सेकंड में पहुंचा है, तो क्या उसी टाइम में राम जो है 100 सेकंड में यहां पहुंच गया होगा? तभी तो जीता है मेरे दोस्त। इसका मतलब ये 1200 मीटर की दूरी जो है वो राम ने 100 सेकंड में पूरी कर ली है। तो दूरी बटे समय ही चाल होता है। तो राम की चाल कितनी हो जाएगी? राम की चाल जो है वो 12 मीटर पर सेकंड हो जाएगी। ठीक है भाई, क्वेश्चन नंबर 2।
क्वेश्चन नंबर दो आप लोगों के सामने है, फटाफट बताइएगा क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन जो है चाहे दस हो बेटा, आप लोगों को बहुत ईमानदारी से क्वेश्चन पढ़ने हैं, ठीक है। ए 1500 मीटर की दौड़ में बी को 10 सेकंड की शुरुआत देता है। भाई पहले ना फिगर बना लेना, इसकी फिगर से सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। ए जो है 1500 मीटर की दौड़ में टोटल रेस कितनी है, 1500 मीटर की रेस है, और बी को 10 सेकंड की शुरुआत देता है, यानी कि 10 सेकंड पहले इसे दौड़ा देता है कि भाई तू भाग जा, मैं 10 सेकंड बाद तुझसे भागूंगा, ठीक है भाई। तो 10 सेकंड बाद, 10 सेकंड में वो यहां कहीं आ चुका होगा, ठीक है। अब देखिए आगे क्या कहना चाह रहा है, और दोनों एक ही समय में दौड़ पूरी करते हैं। वाह, 10 सेकंड पहले ए ने दौड़ाया और दोनों ने एक ही समय दौड़ पूरी की, यानी जितने समय में ए यहां से यहां आया होगा, बी उतने ही समय में यहां से यहां आया होगा। भाई बी को खड़ा कहां किया गया है, 10 सेकंड आगे खड़ा किया गया है, यानी जितने समय में बी यहां से यहां आया होगा, अगर दोनों दौड़ एक ही समय पूरा करते हैं तो क्या ए यहां से यहां आ गया होगा। मतलब जीता कौन है, ए जीता है, क्योंकि उसने उसे बी को 10 सेकंड पहले भी भगा दिया था। अब देखना थोड़ा सा ध्यान से, उसने कहा है यदि बी की चाल 6 मीटर पर सेकंड है, इस व्यक्ति की चाल कितनी है, इस व्यक्ति की चाल है 6 मीटर पर सेकंड, इस व्यक्ति की चाल कितनी है, 6 मीटर पर सेकंड। तो ए को दौड़ पूरी करने में कितना समय लगेगा वो आपसे ये पूछना चाह रहा है। अच्छा एक बात मुझे बताओ, अगर यहां से यहां से मैं पूछूं, टोटल 1500 मीटर की दौड़ थी, 10 सेकंड पहले मतलब बी को कर, खड़ा कर रहा है, 10 सेकंड पहले दौड़ा रहा है, तो एक बात मुझे बताओ, अगर मैं बी का समय पूछूं तो बी क्या है बेटा, 1500 मीटर की दूरी को, 1500 मीटर की दूरी को कितने की चाल से, 6 की चाल से पूरी कर रहा है, 6 मीटर पर सेकंड की चाल से पूरी कर रहा है, तो कितना समय लगने वाला है, 6 दूनी 12, क्या 250 सेकंड का समय लगने वाला है। यानी बी इस पूरी रेस को 250 सेकंड में कंप्लीट करेगा। बी इस पूरी रेस को कितने सेकंड में कंप्लीट करेगा, 250 सेकंड में पूरी करेगा। अब ध्यान से सुनना, जब बी को 10 सेकंड पहले दौड़ा दिया है तो क्या ए जो है वो 10 सेकंड बाद दौड़ा होगा? अगर ए 10 सेकंड बाद दौड़ा होगा और दोनों फिर भी समय पर पहुंच रहे हैं, तो क्या ए ने उसी दूरी को 240 सेकंड में कंप्लीट किया होगा? भाई 10 सेकंड पहले दौड़ गया है, उस 10 सेकंड में ये यहां आ गया होगा और इसके आगे 240 सेकंड का समय और लगा होगा, तभी तो ए बी को पूरी दूरी तय करने में 250 सेकंड का समय लगा है। तो ए को कितना लग जाएगा बेटा, ए को 240 सेकंड का समय लगा होगा, हाँ या ना? यानी ए जो है वो पूरी दूरी, पूरी दूरी कितनी है, 1500 मीटर की है, कितनी सेकंड में कंप्लीट करता है? 240 सेकंड में कंप्लीट करता है। तो एक ही चाल कितनी आ जाएगी? उसने पूछा है ए को दौड़ पूरी करने में कितने मिनट का समय लगेगा, बस समय पूछना चाह रहा है, ये करने की जरूरत ही नहीं है। ए को कितना समय लग जाएगा? 240 सेकंड, और 240 सेकंड का मतलब होता है बेटा 4 मिनट। एक मिनट में 60 सेकंड होती है तो 240 सेकंड में कितनी मिनट हो जाएंगी? 4 मिनट हो जाएंगी। Option number B, option number B. ये लोग जो 5 मिनट आंसर दे रहे हैं बच्चा, मुझे नहीं पता कैसे आंसर दे रहे हैं, पर अपने आप को भ्रम में नहीं रखना है। फर्क नहीं पड़ता दोस्त, 2800 लोग क्लास को देख रहे हैं, फर्क नहीं पड़ता। लेकिन अगर 800 लोग भी इन चीजों को समझ रहे हैं तो वो 800 लोग जो है आपको कंपटीशन में बाहर कर रहे हैं, क्योंकि आप लोग भी जानते हैं कि हर जगह बच्चा पढ़ रहा है, हर जगह बच्चा पढ़ रहा है, और ऐसा नहीं है कहीं और से सिलेक्शन नहीं होगा। मेरी बात आप लोग समझ रहे हैं? तो बेटा आपको पढ़ना होगा, आपको पढ़ना होगा। चीजें अगर नहीं आती है, देखो दो चीजें हैं, या तो चीजें आती नहीं है और उसके बावजूद आप सीखना नहीं चाहते, एक तरीके के तो वो लोग होते हैं। दूसरे तरीके के वो लोग होते हैं चीजें आती नहीं है उनको भी, लेकिन वो सीखने के लिए उत्सुक रहते हैं, सीखना चाहते हैं। तो बेटा ये जो दूसरे टाइप के लोग होते हैं ये सफल व्यक्ति कहलाते हैं, जिनसे चीजें आती नहीं है। शुरुआत में तो चीजें किसी से नहीं आती है, लेकिन वो सीखना पसंद करते हैं, वो मेहनत करते हैं सीखने के पीछे। एक पहले टाइप के लोग होते हैं, हाँ पहली बार देखा यार रेस नहीं है, फिर अपने मन को बहलाएंगे वो कि रेस से क्वेश्चन नहीं आता है, कभी भी नहीं आता है रेस से, क्योंकि आपके समझ में नहीं आया, भाई आ गया तो तुम बिगाड़ क्या लोगे उसका। ये रहा दिल्ली पुलिस एसआई में पूछा गया है, 11/11/2022 में पूछा गया है। अभी मैं दिखा दूंगा दिल्ली पुलिस एमटीएस तक में पूछा गया है, एमटीएस में पूछा गया है। ठीक है भाई, चलिए क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ चल रहा हूं, एक बार ध्यान से सुनना। ये देखो हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में पूछा गया है, Delhi police head constable ministerial में आप लोगों से पूछा गया है। आराम से पढ़ाऊंगा भाई, बिल्कुल भी आप लोग मुझे डिस्टर्ब मत करना कि तेज चलो। जिसे तेज पढ़ना है, जिसे तेज पढ़ना है वो आप बाद में देख लेना क्लास को 2x की स्पीड पे करके। 2.0 में अंकित सर पढ़ाएंगे क्या? भाई मुझे आइडिया नहीं है, अभी मैं परिणाम बैच पढ़ा रहा हूं। 2.0 में जो भी पढ़ाएगा, जो भी पढ़ाएगा बच्चे वो बेस्ट ही पढ़ाएगा, ठीक है, आप उसकी टेंशन मत लो। टीचर का कोई बहुत बड़ा रोल नहीं होता, टीचर का कोई बहुत बड़ा फर्क नहीं पड़ता है, फर्क पड़ता है आपकी मेहनत का, आप कितनी मेहनत कर रहे हैं। और शायद ये बात आपको बुरी भी लगेगी, पर जो सच्चाई है वो मैंने आपको बता दी है। देखिए 800 मीटर की दौड़ में राम श्याम को 50 मीटर से हरा सकता है। देखो हाँ, ए 10 सेकंड बाद भागा है, हाँ बिल्कुल भागा है ए 10 सेकंड बाद। अगर उसने 250 सेकंड में कंप्लीट की है, मुझे यहां से दिल्ली जाना है, मैंने एक व्यक्ति को एक घंटा पहले चला दिया, उसने रेस कंप्लीट की है 4 घंटे में, और मैं भी उसी टाइम पे पहुंचा हूं जिस टाइम पे वो पहुंचा, तो मैंने रेस 3 घंटे में कंप्लीट कर ली होगी ना।
मान लो, प्रैक्टिकली समझो थोड़ा सा, मान लो ये है ग्रेटर नोएडा, ये है ग्रेटर नोएडा, यही चीज इसमें समझने की है, और ये है मेरे दोस्त दिल्ली, ये ग्रेटर नोएडा है और ये है दोस्त मेरे दिल्ली, ठीक है। ग्रेटर नोएडा से एक मैंने चार बजे व्यक्ति चला दिया है, चार बजे व्यक्ति चला दिया है शाम को, और वो दिल्ली जो है वो सात बजे पहुंच गया है। मैंने एक घंटा पहले चला दिया इस व्यक्ति को, एक घंटे की बढ़त दे दी है। लेकिन मैं एक घंटे बाद चला हूं तो क्या मैं पांच बजे पहुंचा हूंगा? तो आप कहेंगे बिल्कुल पांच बजे चलाऊंगा, लेकिन मैं भी उसी टाइम पहुंचता हूं तो मैं भी सात बजे पहुंचूंगा। तो इस वाले व्यक्ति ने वो दूरी तीन घंटे में तय की है और इस वाले व्यक्ति ने वो दूरी दो घंटे में तय की है। बस मैं यही आपसे कहना चाह रहा हूं कि अगर ये वाला व्यक्ति तीन घंटे में तय करता है और ये एक घंटे बाद चला है तो ये दो घंटे में उस दूरी को तय करेगा, ठीक है। अगर मैं आपसे कहूं कि ये ढाई सौ सेकंड में उस दूरी को तय करता है और ये दस सेकंड बाद चला है तो ये दो सौ चालीस सेकंड में उस दूरी को तय करेगा, ठीक है। बहुत बढ़िया। हाँ, अब देखिए मेरी बात को थोड़ा सा समझिए। क्वेश्चन नंबर तीन का जवाब दीजिए, क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। आठ सौ मीटर की दौड़ में राम श्याम को पचास मीटर से हरा सकता है। राम जो है श्याम को पचास मीटर से हरा सकता है, यानी राम हरा रहा है बेटा, तो राम अगर आठ सौ मीटर दौड़ेगा तो श्याम पचास मीटर से हार गया है, तो क्या श्याम जो है साढ़े सात सौ मीटर से दौड़, दौड़ेगा? अगर राम आठ सौ मीटर कंप्लीट करेगा और पचास मीटर से हार चुका है तो क्या उतने ही टाइम में इसने साढ़े सात सौ मीटर की दूरी तय की होगी? बहुत बढ़िया, मैंने इनका रेशियो निकाल लिया। जीरो से जीरो कट गई, पांच से काटा सोलह बार और पांच से काटा पंद्रह बार, यानी अगर ये सोलह मीटर चलेगा तो ये उसी टाइम में पंद्रह मीटर चलेगा। ये बात हमको समझ में आ चुकी है। और छह सौ मीटर की दौड़ में श्याम जो है घनश्याम को, श्याम जो है घनश्याम को चालीस मीटर से हरा सकता है, यानी छह सौ मीटर की दौड़ में जीता कौन है? श्याम जीता है। तो श्याम अगर छह सौ मीटर दौड़ेगा तो घनश्याम को चालीस मीटर से हरा सकता है, तो घनश्याम क्या पांच सौ साठ मीटर दौड़ेगा? पांच सौ साठ, तो यहां से रेशो निकाल लो बेटा, यहां से रेशो निकालोगे तो आप पाओगे किससे कट सकता है, तो आप ये कहोगे पांच सौ साठ है ना, छह से कटेगा नहीं कटेगा, चार से कटेगा बिल्कुल कटेगा, पंद्रह बार कटेगा, ये क्या है चार एकम चार, चार चौक सोलह, ये चौदह बार कटेगा। अब आप एक चीज देखिए कि अगर आप रेशो निकालना चाहते हैं तो ये दोनों वैल्यूज सेम है, तो रेशो क्या आ जाएगा, सोलह पंद्रह और चौदह का रेशो आ जाएगा। यानी ये सोलह मीटर दौड़ता है तो ये पंद्रह मीटर दौड़ेगा, ये उसी टाइम में चौदह मीटर दौड़ेगा। अब आगे क्या कहना चाह रहा है, चार सौ मीटर की दौड़ में राम जो है घनश्याम को कितने मीटर से हराएगा, राम जो है घनश्याम को कितने मीटर से हराएगा। तो आप लोग ये देख पा रहे हैं कि ये सोलह मीटर की रेस में ये चौदह मीटर दौड़ता है, ये सोलह मीटर दौड़ता है और ये चौदह मीटर दौड़ता है। तो आप मुझे ये बताइए चार सौ मीटर बनाने के लिए इसमें कितने की गुणा करनी होगी?
अगर मैं आपसे बात करूं 400 मीटर बनाना है तो इसमें 25 की गुणा करनी होगी। कितने की गुणा? 25 की गुणा। तो क्या ये 400 मीटर की रेस हो जाएगी? अगर यहां 25 की गुणा करी है तो यहां भी 25 की गुणा कर दोगे, ये कितने मीटर की रेस हो जाएगी? 25 चौका 100 को 0, हासिल लगे 10, 25 एकम 25 और 10 35 हो जाएंगे। यानी अगर ये 400 मीटर दौड़ता है तो ये 350 मीटर दौड़ेगा, तो कितने मीटर से हरा देगा? तो आपका जवाब होगा 50 मीटर से हरा देगा। तो <clears throat> 400 metre की दौड़ में राम जो है वो घनश्याम को कितने मीटर से हरा देगा? तो राम 400 मीटर दौड़ता है तो उसी टाइम में घनश्याम 350 मीटर दौड़ता है, तो कितने मीटर से हरा देगा? तो आपका जवाब होगा 50 मीटर से हरा देगा, 50 मीटर से दोस्त हरा देगा। ये बात समझ में आ गई क्या? ये बात समझ में आ गई क्या? बहुत शानदार, बहुत लाजवाब, ये बात आप लोगों के समझ में आ चुकी होगी। ठीक है, बिना वैल्यू पुट किए रेशो कैसे निकाल दिया भाई? बिना वैल्यू पुट पुट तो करी है। राम शाम को 50 मीटर से हराता है, ये 800 दौड़ेगा तो ये 750 दौड़ेगा। 600 मीटर की रेस में श्याम जो है घनश्याम को 40 मीटर से हराता है, तो ये 600 दौड़ेगा तो ये 560 दौड़ेगा। अगर ये दोनों वैल्यूज बराबर होती हैं तो बेटा ये 16 दौड़ेगा, ये 15 दौड़ेगा, ये 14 दौड़ेगा। मतलब 16 मीटर की रेस में ये 14 मीटर ही दौड़ पाता है। तो उसने कहा ये 400 मीटर अगर दौड़े, 400 मीटर की रेस में तो पूछ रहा है कितने मीटर से हराएगा, तो इसे 400 बनाने के लिए 25 की गुणा कर दी। अगर 25 की गुणा कर दी तो ये 400 मीटर दौड़ेगा, तो 25 की गुणा भी इधर कर दी, ये 350 मीटर दौड़ेगा। तो कितने मीटर से हार चुका है? तो आप कहेंगे 50 मीटर से हार चुका है। ठीक है भाई, बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर 4, फटाफट क्वेश्चन को एक बार पढ़िए। क्वेश्चन नंबर 4 आप लोगों के सामने है। क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है? 100 मीटर की दौड़ में ए 8 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से दौड़ता है। रेस कितनी है? 100 मीटर की है। रेस कितनी है? 100 मीटर की है। और ए की चाल क्या रही है? ए की चाल रही है 8 किलोमीटर प्रति घंटा, 8 किलोमीटर प्रति घंटा। अब आगे सुनना ध्यान से। यदि ए बी को 4 मीटर की शुरुआत देता है, यानी ए जो है वो बी को 4 मीटर आगे खड़ा कर देता है, ए जो है वो बी को 4 मीटर आगे खड़ा कर देता है। शुरुआत देने का मतलब है 4 मीटर आगे खड़े कर देना, ठीक है। अगर ये पूरी 100 मीटर की रेस थी और 4 मीटर आगे खड़ा कर दिया है तो क्या बी जो है वो केवल 96 मीटर दौड़ेगा? भाई 4 मीटर आगे पहले से ही खड़ा हो गया है, बी जो है केवल 96 मीटर दौड़ेगा। ये बात समझ में आ गई।
उसने कहा है फिर भी उसे 15 सेकंड से हरा देता है, फिर भी उसे 15 सेकंड से हरा देता है, यानी जितने समय में ये यहां पहुंचता है, जितने समय में ये यहां पहुंचता है फिर भी 15 सेकंड से हरा देता है, उतने समय में बच्चा ये जो है 15 सेकंड से हार जाता है। अब मेरी बात को थोड़ा सा ध्यान से समझिए। सबसे पहले ये निकाल लो कि ये यहां से यहां कितने समय में पहुंचा होगा। तो अगर मैं समय की बात करता हूं, समय की बात करता हूं तो ये टोटल दूरी कितनी है, तो आप कहेंगे 100 मीटर की दूरी है, 100 मीटर की दूरी है मेरे दोस्त। और यहां पूछूं मैं किस चाल से जा रहा है, तो आप कहेंगे 8 किलोमीटर प्रति घंटा है, तो मीटर पर सेकंड बना लो, पांच बटे अट्ठारह से गुणा कर दो, करोगे या नहीं? तो आप कहेंगे 4 से काटो 25 बार, 4 से काटो 2 बार, और 2 से काटो 9 बार, और 5 से काटो 5 बार। यानी ए जो दूरी तय करेगा वो 45 सेकंड में दूरी तय करेगा। ए जो दूरी तय करेगा वो 45 सेकंड में दूरी तय करेगा, करेगा या नहीं? फिर भी बी को 15 सेकंड से हरा दिया, यानी बी जो दूरी तय करेगा वो 15 सेकंड बाद तय करेगा, यानी बी ने जो दूरी तय की होगी वो 60 सेकंड में तय की होगी। 45 और 15 कितना हो गया, 60 सेकंड में तय की होगी, हाँ या ना? बी जो दूरी तय करेगा वो 60 सेकंड में तय करेगा। अगर ये 45 सेकंड में यहां से यहां आ चुका है तो 15 सेकंड से फिर भी हरा देता है, इसका मतलब बी जो दूरी तय करेगा, इस दूरी को जो तय करेगा वो 60 सेकंड में तय करेगा। करेगा या नहीं करेगा? तो आप कहेंगे जी बिल्कुल करेगा। बहुत शानदार। अब देखिए उसने क्या पूछा है, बी की चाल पूछी है, तो चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटे समय। दूरी कितनी है, 96 मीटर की है। समय कितना है मेरे दोस्त, समय दे रखा है 60 सेकंड का दे रखा है। आपसे आंसर किलोमीटर प्रति घंटे में चाहिए तो अट्ठारह बटे पांच से आप लोग गुणा कर दोगे तो ये किस में बदल जाएगा, ये मीटर पर सेकंड में बदल जाएगा। ये आप लोगों का किस में बदल जाएगा, किलोमीटर प्रति घंटे में बदल जाएगा। अब आप यहां से क्वेश्चन को सॉल्व करिएगा। कैसे, अगर मैं यहां कहूं कि छह तीन अट्ठारह हो जाएंगे, छह ढाई साठ हो जाएंगे, ठीक है। अगर आप यहां से देखोगे छह तिया अट्ठारह को आठ होगा, हासिल एक, नौ तिया सत्ताईस और एक अट्ठाईस हो जाएगा। आपको डिवाइड किससे करना है, दस गुणा पांच से डिवाइड करना है। तो आप कहेंगे पांच पंजे पच्चीस होता है, तीन बचेंगे अड़तीस हो जाएगा, पांच सत्ते पैंतीस, पांच छंग तीस हो जाएगा, नीचे एक दस भी है, पॉइंट एक खिसका दो, यानी इसकी जो चाल आ जाएगी वो पांच पॉइंट सात छह आ जाएगी। इसकी जो चाल आ जाएगी वो पांच पॉइंट सात छह आ जाएगी। सबसे पहले उसने कहा है ए से पंद्रह सेकंड से हार जाता है, तो ए का समय निकाल लिया, 100 मीटर की दूरी इस चाल से 45 सेकंड में तय करेगा। अगर ये 15 सेकंड से बी हार गया है तो इससे 15 सेकंड बाद में पहुंचा होगा, और इससे 15 सेकंड बाद में पहुंचने का मतलब है बी ने इस दूरी को 60 सेकंड में तय किया होगा। छियानवे मीटर की दूरी को 60 सेकंड में तय किया जाता है, तो बी की चाल क्या आ जाएगी, ये आपके सामने है। चार का कोई मतलब नहीं है, चार का ही तो सारा मतलब है। चार मीटर आगे खड़ा किया है तभी तो छियानवे मीटर पता चला है। अगर ये सात मीटर आगे खड़ा करता तो तिरानवे मीटर होती, अगर आठ मीटर आगे खड़ा करता तो बानवे मीटर की दूरी होती, होती या नहीं? चलिए बहुत शानदार। तो इसकी चाल क्या निकल के आ जाएगी, इसकी चाल जो है वो पांच पॉइंट सात छह किलोमीटर प्रति घंटा निकल के आ जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, क्वेश्चन नंबर पांच। क्वेश्चन नंबर पांच मैं फिर से बता देता हूं मेरे दोस्त, ए ने बी को चार मीटर की बढ़त दी है, मतलब चार मीटर आगे खड़ा किया है, तो टोटल दूरी सौ मीटर थी, चार मीटर आगे खड़ा किया है तो छियानवे मीटर की दूरी बची है। अब देखिए ध्यान से, ए जितने समय में रेस पूरी करता है बी को पंद्रह सेकंड से फिर भी हरा देता है, यानी इसने कितने समय में रेस पूरी की है, तो आप कहेंगे टोटल सौ मीटर चला है और चार आठ किलोमीटर प्रति घंटे की गति से पैंतालीस सेकंड में रेस कंप्लीट की है, फिर भी पंद्रह सेकंड से हरा देता है, यानी पंद्रह सेकंड ज्यादा लिए होंगे बी ने, तो पैंतालीस में पंद्रह जोड़ोगे बी ने साठ सेकंड लिए होंगे। और बी बी को दौड़ना कितना है, बी को केवल दौड़ना छियानवे मीटर है, तो छियानवे मीटर की दूरी को साठ सेकंड में कंप्लीट किया है, चाल निकल जाएगी। ठीक है, चलिए इस क्वेश्चन का जवाब दीजिए, क्या होगा इस क्वेश्चन का साथी? बिल्कुल सही जवाब। ये मन का भ्रम है और आप लोगों को अपने मन को समझाना है। पहली बार पढ़ रहे हैं तो समझ में कम आ रहा है, हो ही नहीं सकता। मैं सबको ही पहली बार पढ़ने की तरह पढ़ा रहा हूं कि हाँ सब लोग पहली बार पढ़ रहे हैं, हो ही नहीं सकता। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री में खाली स्थान को पड़ोसी से क्यों नहीं भरा? पड़ोसी से भरोगे फिर भी पंद्रह पंद्रह कट जाएगा और जब भी रेशो उतना ही आएगा। रेशो बनाना है कैसे भी बना लो मेरे दोस्त। ठीक है, अब सुनिएगा मेरी बात को, थोड़ा सा समझने की कोशिश करिए। क्वेश्चन नंबर पांच, पंद्रह सौ सैंतालीस मीटर की दौड़ में, यानी रेस कितनी है, तो आप कहेंगे पंद्रह सौ सैंतालीस मीटर की दौड़ है, पंद्रह सौ सैंतालीस मीटर की दौड़ है। अर्जुन अठहत्तर सेकंड में अंतिम बिंदु तक पहुंचता है। अर्जुन जो है अठहत्तर सेकंड में अंतिम बिंदु तक पहुंचता है, यानी पूरी रेस जो है वो अठहत्तर सेकंड में कंप्लीट कर लेता है। ठीक है, जबकि कर्ण जो है वो इक्यानवे सेकंड में, जबकि कर्ण जो है वो इक्यानवे सेकंड में रेस को कंप्लीट करता है। अब आप देखिए अर्जुन कर्ण को कितनी दूरी से हराता है, वो आप लोगों से ये पूछना चाह रहा है। अच्छा एक बात मुझे बताइए, अर्जुन हरा रहा है ना, अर्जुन ही हराएगा क्योंकि अठहत्तर सेकंड में ये अर्जुन पहुंच रहा है। अच्छा ये बताइए, अर्जुन अठहत्तर सेकंड में पहुंच रहा है और कर्ण जो है वो इक्यानवे सेकंड में पहुंच रहा है, तो पहले तो ये बताओ कि कितने सेकंड में हरा दिया। तो क्या आप कहेंगे इक्यानवे में ये पहुंच रहा है, अठहत्तर में ये, तो क्या तेरह सेकंड से हरा दिया होगा?
लेकिन उसने समय नहीं पूछा है, उसने पूछा है अर्जुन कर्ण को कितनी दूरी से हराता है। तो ये देख लो कि तेरह सेकंड में कर्ण जो है वो कितनी दूरी तय करेगा, क्योंकि अगर एक बात समझो, तेरह सेकंड में ये क्या है, ए जो है यहां अर्जुन जो है अठहत्तर सेकंड में पहुंच जाता है और कर्ण यहां इक्यानवे सेकंड में पहुंचता है। तो जब अर्जुन अठहत्तर सेकंड में यहां होगा तो कर्ण यहां कहीं होगा, उसको अठहत्तर सेकंड यहां तक लग गए होंगे, क्योंकि आगे उसे तेरह सेकंड और लगने वाले हैं। तो ये जो हारा है, कर्ण जो हारा है, ये तेरह सेकंड से हारा है, हारा है या नहीं? तो बस ये देख लो कि कर्ण जो है इस तेरह सेकंड में कितनी दूरी तय करेगा, इनके बीच की दूरी निकल के आ जाएगी, ये पता लग जाएगा कि कर्ण अर्जुन से कितने मीटर से हार गया है। ये बात समझ में आ गई। बस यही हम लोगों को दोस्त करना है। अगर मैं कर्ण की चाल निकालना चाहता हूं तो दूरी कितनी तय करनी है, तो आप कहेंगे पंद्रह सौ सैंतालीस मीटर। कर्ण कितने समय में तय करता है, तो इक्यानवे सेकंड में तय करता है। तो तेरह सेकंड में कितनी दूरी तय करेगा, वो क्वेश्चन आपसे ये पूछना चाह रहा है। तेरह सेकंड से ही तो हारा है, तो वो कह रहा है कितने मीटर से हारा है, तो वो तेरह सेकंड में कितनी दूरी तय करेगा, बस ये देख लो इतने मीटर से हारा होगा। तो अब यहां से दोस्त समझेंगे, तेरह सत्ते इक्यानवे हो जाएंगे, सात दूनी चौदह होगा, सात दूनी चौदह, सात एकम सात, यानी ये कर्ण जो है वो तेरह सेकंड में दो सौ इक्कीस मीटर से दो सौ इक्कीस मीटर की दूरी तय करेगा। तो इसका मतलब है वो दो सौ इक्कीस मीटर से हार गया होगा, वो दो सौ इक्कीस मीटर से दोस्त हार गया होगा। ये बात आप लोगों के समझ में आ चुकी है भाई, उसमें मत उलझिए, टाइम का रेशो स्पीड का रेशो उसमें नहीं उलझना है अभी। बिल्कुल मैं बेहतरीन तरीके से आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं, कोई क्वेश्चन बड़ा नहीं है। आप रेशो से कर पा रहे हैं, आप रेशो से कर पा रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। लेकिन मैं आपको बिल्कुल बेसिक तरीका बता के चल रहा हूं। और आप, मेरी एक सलाह है कि जो लोग रेशो से नहीं कर पा रहे, रेस के क्वेश्चन को रेशो से करना भी मत, ठीक है भाई। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर छह क्या कहता है, फटाफट मुझे बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन ने क्या कहा है, क्वेश्चन ने कहा है अमित और बीनू 400 मीटर की दौड़ क्रम से 44 सेकंड और 50 सेकंड में पूरी करते हैं। भाई ये 400 मीटर की रेस है, 400 मीटर की रेस है। अमित कितने मीटर में आ, कितने मिनट में करता है? अमित 44 सेकंड में इस रेस को कंप्लीट करता है और बीनू जो है वो इसे 50 सेकंड में कंप्लीट कर देती है। किसको? 400 मीटर की रेस को, ठीक है। जब अमित दौड़ पूरी कर लेता है तो बीनू समापन रेखा से कितनी दूर है? अब आप मुझे ये बताइए, सबसे पहले ये कितने मीटर से हरा रहा है? ये बीनू को, अमित जो है वो बीनू को कितने मीटर से हरा रहा है, कितने सेकंड से हरा रहा है? तो आप कहेंगे छह सेकंड से हरा रहा है। तो वो पहले जैसा ही क्वेश्चन बन गया, छह सेकंड से हरा रहा है, वो मीटर में पूछ रहा है कितने मीटर से हराया है। तो ये देख लो कि बीनू जो है वो छह सेकंड में कितनी दूरी तय कर सकती है। भाई नजारा कुछ ऐसा होगा अमित 44 सेकंड में यहां कहीं पहुंच गया होगा, पूरी दूरी तय कर ली है, रेस पूरी कंप्लीट कर ली है। लेकिन ये 50 सेकंड में करती है तो बीनू 44 सेकंड बाद यहां कहीं होगी, 44 सेकंड बाद यहां कहीं होगी। तो ये जो आगे की दूरी है ये 6 सेकंड में बीनू को तय करनी है। तो अगर वो समय पूछता कि कितने सेकंड से वो समय से हरा देगा तो आपका जवाब होगा 6 सेकंड से हरा देगा। लेकिन वो पूछ रहा है कितनी दूर है, जब इसने रेस कंप्लीट कर ली थी तो बीनू समापन रेखा से कितनी दूर है, तो वो आपसे दूरी पूछना चाह रहा है। तो ये देख लो कि बीनू इस 6 सेकंड में कितनी दूरी तय करेगी। तो बीनू की चाल कैसे आएगी? अगर मैं बीनू की चाल आप लोगों से पूछूं तो बीनू की चाल आएगी बेटा दूरी बटे समय। दूरी कितनी है 400 मीटर और बीनू का समय कितना है 50 सेकंड। यानी आप लोग यहां से क्या कह सकते हैं कि बीनू की जो चाल रही होगी वो 8 मीटर एक सेकंड में जाने की रही होगी। तो इस 6 सेकंड में बीनू कितना चली जाएगी, यानी 48 मीटर पीछे होगी। बीनू जो है वो समापन रेखा से 48 मीटर पीछे होगी जब अर्जुन जो है वो समापन रेखा पे पहुंच चुका होगा। तो सवाल का जवाब क्या हो जाएगा? सवाल का जवाब जो है वो 48 मीटर हो जाएगा। क्या हो जाएगा मेरे दोस्त? सवाल का जवाब जो है वो 48 मीटर हो जाएगा। ठीक है, आसान क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर 7, ये देखो दिल्ली पुलिस एमटीएस 26 दिसंबर 2018 में आप लोगों से पूछा हुआ है। सर आप आरपीएफ का एक भी क्वेश्चन नहीं कराते हो। बेटा आरपीएफ का मिसलेनियस क्वेश्चन चालू करूंगा आ, किसके बाद? आ, बोट एंड स्ट्रीम के बाद, तब जो है आरपीएफ या आरपीएफ कराऊंगा। ठीक, फटाफट बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है? एक किलोमीटर की दौड़ में ए बी को 100 मीटर से हराता है। एक किलोमीटर की दौड़ में, भाई साहब एक किलोमीटर की दौड़ है। अच्छा यहां सुनिए, जब ए बी को, जब भी ऐसा क्वेश्चन बने ना, ए बी को इतने मीटर से हराता है, बी सी को इतनी दौड़ में इतने मीटर से हराता है, तो आप उस क्वेश्चन को हमेशा रेशो से करना। कैसे? अब ध्यान से सुनिएगा, आप इस क्वेश्चन के अंदर तीन लोग हैं, ए बी और सी, तीनों को लिख लो। जब एक किलोमीटर की दौड़ होती है तो ए बी को 100 मीटर से हराता है। एक किलोमीटर यानी ए हरा रहा है, ए अगर 1000 मीटर दौड़ता है तो बी उतने समय में 900 मीटर दौड़ता है, क्योंकि 100 मीटर से हरा दिया है। तो भाई अगर मैं यहां से रेशो निकालता हूं तो ये अगर 10 मीटर दौड़ता है तो ये 9 मीटर दौड़ेगा। ठीक है, बी सी को 100 मीटर से हराता है, यानी बी अगर 1000 मीटर दौड़ेगा, एक किलोमीटर की रेस है, 100 मीटर से सी को हराता है तो सी जो है वो 900 मीटर दौड़ेगा। हार गया क्या 100 मीटर से? बेटा यहां भी रेशो जो है वो 10 9 का आ चुका है। अब इसे पड़ोसी वाले से भर दो। पड़ोसी वाले से कैसे भरोगे? ये जगह खाली है तो 9 लिख दो और ये जगह खाली है तो 10 लिख दो। यानी आपके सामने रेशो बन चुका है कि अगर ए 100 मीटर दौड़ता है तो उतने समय में बी 90 मीटर दौड़ेगा और सी जो है वो 81 मीटर दौड़ेगा। क्या ये बात समझ में आ गई?
अब उसने कहा है कि 1000 मीटर की दौड़ में एसी को कितने मीटर से हराता है, तो 1000 मीटर की दौड़ करनी है तो 10 की गुणा करनी होगी, तब ये 1000 मीटर की दौड़ बनेगी। सी को पूछ रहा है तो यहां भी 10 की गुणा करनी होगी, ये 810 मीटर दौड़ेगा। यानी आप ये देखो जब ये रेस कंप्लीट कर लेता है तो ये 810 मीटर दौड़ता है, तो कितने मीटर से हरा देगा, तो आपका जवाब होगा 190 मीटर से हरा देगा। आपका जवाब क्या हो जाएगा, 190 मीटर से हरा देगा। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का साथी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो रेस का एक बेहतरीन क्वेश्चन बन जाता है, दिमाग में सेट करिएगा। जब भी आप लोगों को जब भी आप लोगों को यह क्वेश्चन दिया जाए कि ए बी को इतने मीटर से हराता है, बी सी को इतने मीटर से हराता है, या सी डी को इतने मीटर से हराता है, तो आप ये देखेंगे, आप ये देखेंगे कि ऐसे रेशो से हमें क्वेश्चन को करना है। एक कह रहा जी ये इक्यासी क्यों, भैया नौ और नौ की गुणा करेंगे तो इक्यासी आ गया ना। गुरुजी पड़ोसी कैसे लिखते हैं, पड़ोसी कैसे लिख, भाई पड़ोसी ऐसे लिखते हैं, लो पड़ोसी। लेकिन पड़ोसी का रूल कहां से आएगा, जब रेशो पढ़ोगे, रेशो पढ़ोगे, वर्तनी गलत भी हो सकती है भाई, ठीक है। सर बनने लगे क्वेश्चन, भाई बनेंगे, थोड़ा सा वेट करो, थोड़ा सा मेहनत करना। देखो मेहनत आपको ही करनी पड़ेगी, मैं फिर से कह रहा हूं मेहनत आपको ही करनी पड़ेगी। क्वेश्चन नंबर आठ, अगर आपने ये क्वेश्चन मुझे बता दिया तो मैं समझूंगा कि आप लोग जो है वो किला जीत चुके हैं रेस का, क्योंकि मोस्टली यही क्वेश्चन आप लोगों को देखने वाले हैं, मिलने देखने को मिलने वाले हैं, ठीक है। पड़ोसी गलत है, ठीक है भाई मान लिया <laughs> पड़ोसी गलत है मान लिया मेरे दोस्त। चलिए 900 800 क्यों नहीं होगा? नहीं बेटा 900 800 नहीं होगा, रेस कितने मीटर की है वो देखा करो हमेशा। एक किलोमीटर की दौड़ है तो एक किलोमीटर में ये 900 दौड़ेगा, फिर अलग से रेस, अगर ये भी इसको 100 मीटर से हरा रहा है तो इसे जिताना होगा, एक किलोमीटर की रेस में ये भी 900 दौड़ेगा, ठीक है। अगर और भी कोई होता ना, सी डी को 50 मीटर से हराता तो ये 1000 होता, सी ये 950 होता, है ना। हमेशा जो जीत रहा है उसे रेस कंप्लीट लिखनी है। बताइए क्वेश्चन नंबर आठ का क्या हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है? क्वेश्चन ये कहना चाह रहा है कि 800 मीटर की दौड़ में ए बी को 40 मीटर से हरा सकता है। बेटा ध्यान से सुनना, ए बी को 40 मीटर से, तो ये 800 मीटर दौड़ता है, 40 मीटर से हरा रहा है तो ये 760 मीटर दौड़ता होगा। ये बात क्लियर होगी, 40 मीटर से हार गया बी। 500 मीटर की दौड़ में बीसी को 5 मीटर से हरा देता है, 500 मीटर की दौड़ में बीसी को 5 मीटर से हरा देता है तो क्या ये चार सौ पचानवे मीटर दौड़ता होगा? बहुत शानदार। तो 200 मीटर की दौड़ में एसी को कितने मीटर से हराएगा? अब समझिए, रेशो निकाल लो, चार से काटोगे 20 बार कटेगा, चार से काटोगे 19 बार कटेगा। यहां देखोगे पांच से काटोगे 100 बार कटेगा और पांच से काटोगे पांच नाम पैंतालीस, पांच नाम पैंतालीस बार कटेगा। भाई साहब बहुत बहुत पेचीदा कैलकुलेशन हो गई है, बहुत पेचीदा कैलकुलेशन हो गई है हम लोगों की। अब ध्यान से सुनिएगा, पड़ोसी, इसका पड़ोसी कौन है? इसका पड़ोसी ये है, सौ लिख दो। और इसका पड़ोसी कौन है? ये ले, पड़ोसी कब्जा जो होगा वो पड़ोसी का ही होगा। अगर जगह खाली है तो कब्जा पड़ोसी का ही होगा। 20 की गुणा हजार सौ में करेंगे 2000 आएगा, और यहां 19 की गुणा 100 में करेंगे 1900 आएगा। 19 निम्मा 171 को एक हासिल 17, 19 निम्मा 171, 171 और 17 कितने हो जाएंगे? 188 हो जाएंगे। तो क्या 2000, देखिए ध्यान से सुनना, देखिए क्वेश्चन ध्यान से, अगर 2000 मीटर की रेस होती है तो सी कितना चल पाता है? 1881 मीटर चल पाता है, यानी 119 मीटर से हार जाता है। मुझे कितनी रेस लानी है? 200 मीटर की रेस लानी है। तो 200 मीटर बनाने के लिए 10 से डिवाइड करना होगा, 10 से डिवाइड किया है तो 10 से यहां भी डिवाइड करना होगा, पॉइंट आ जाएगा। यानी 200 मीटर की रेस में ये 188.1 आता है। 188.1 का मतलब क्या है? 188.1 का मतलब क्या है बेटा? 200 को 200 में से 188.1 आप लोग घटा दोगे तो 10 में से 1 गया 9 बचेगा, 9 में से 8 गया 1 बचेगा, और 9 में से 8 गया 1 बचेगा, तो 11.9 हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ठीक है भाई, ये चीज समझ में आ गई। तो कोई कैलकुलेशन इतनी मुश्किल नहीं थी। ये क्वेश्चन मैंने समझाने की कोशिश की है बेटा, मुझे यकीन है, उम्मीद भी है कि आप लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आया होगा और रेस के अंदर ये क्वेश्चन अपना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ठीक है, चलिए बी में आपने 100 क्यों लिया? कहां कहां 100 ले लिया? हाँ रिपीट कर देता हूं। 800 मीटर की दौड़ में ये 800 मीटर की रेस में 40 मीटर से हरा सकता है तो ये 760 मीटर दौड़ता होगा, 40 घटा दो 760। 500 मीटर की दौड़ में 5 मीटर से हरा सकता है, ये 500 मीटर की दौड़ होती है तो ये 5 मीटर से हारा, 495 पहुंचा। रेशो बनाया इन दोनों का 20 19 आया, इन दोनों का रेशो बनाया 5 से काटा 199 आया। पड़ोसी कौन है? 19 है, इसका पड़ोसी 100 है। 20 की गुणा ये 100 में करी 2000, 19 की गुणा 100 में 1900, 19 की गुणा 99 में ये आ जाएगा। लेकिन उसने कहा 200 मीटर की दौड़ में ए जो है वो सी को, इसको भूल जाओ, इन दोनों में कंपैरिजन करना है, लेकिन रेस 200 मीटर की होनी चाहिए और 200 मीटर की रेस में ए जीतना चाहिए, तो इसे 200 मीटर बनाने के लिए 10 से डिवाइड कर दो, तो इसको भी 10 से डिवाइड कर दिया, तो कितने मीटर से हार गया? 200 मीटर में 188.1 दौड़ा है तो 11.9 मीटर से हार चुका है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने, क्वेश्चन नंबर 9, फटाफट बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब।
फटाफट बताइए। अच्छा एक एक देखो डिवाइड इसलिए किया है क्योंकि रेस 200 मीटर की, ये 2000 मीटर था, ये 2000 मीटर था और 200 मीटर की रेस बनानी है, इसलिए मैंने डिवाइड किया है, ठीक है। अच्छा इसका मतलब क्या होता है, 1.66 को मैं क्या लिख सकता हूं, क्या 1.66 को मैं 1 प्लस दो बटे तीन, यानी कि ये जो चाल होती है ये पांच बटे तीन मीटर पर सेकंड होती है। तो गलती से भी अगर पेपर में ये चाल दिख जाए तो इससे क्वेश्चन को सॉल्व मत करना, उलझ जाओगे। इस वाली चाल को हमेशा पांच बटे तीन, पांच बटे तीन मीटर पर सेकंड लिखना, इस वाली चाल को पांच बटे तीन मीटर पर सेकंड लिखना। देखो हाँ सर आपने 10 से ही एंड में गुणा क्यों किया? बेटा 10 से गुणा नहीं किया है, 10 से भाग किया है। क्यों किया है? उसने 200 मीटर की रेस कही है और एक ही जो दूरी चाल, एक ही जो रेस आई है वो 2000 मीटर की आई है, तो 2000 को 200 बनाने के लिए 10 से डिवाइड करना होगा या नहीं? तो मेरे दोस्त इसको भी यहां डिवाइड करना होगा। मैं आपसे ये कहना चाह रहा हूं दो तरीके हैं। मैं फिर से इस चैप्टर पे इतना जोर क्यों डाल रहा हूं? मैं इस चैप्टर पे इतना जोर इसलिए डाल रहा हूं कि इसमें इंटरेस्ट जो है वो क्रिएट करना होता है, इंटरेस्ट जो है अपना बनाना होता है बेटा। ऐसे ही नहीं है फालतू में फ्री फंड में आपको इंटरेस्ट क्रिएट हो जाएगा, नहीं। इंटरेस्ट क्रिएट उनका होता है जिनके गोल मजबूत होता है, जिनका लक्ष्य मजबूत होता है, और जिनका लक्ष्य मजबूत नहीं है वो इस चैप्टर को स्किप कर देते हैं, और जो स्किप कर देते हैं वो शायद एक क्वेश्चन आ जाएगा तो एक क्वेश्चन अपना छोड़ रहे होते हैं, और एक क्वेश्चन का मतलब है बच्चा कई लाख लोगों से पीछे जाना। एक क्वेश्चन गलत होने का मतलब है कई लाख लोगों से पीछे जाना। तो अगर आप सीरियस और गोल मजबूत वाले स्टूडेंट हैं और वास्तव में नौकरी के सपने आप लोग देख रहे हैं, वर्दी पहनने के आप लोग सपने देख रहे हैं, तो एक भी चैप्टर को ऐसा मत छोड़ना कि जिसे आप लोग छोड़ के चलो। बच्चा जब किस्मत ऐसी होती है तो क्वेश्चन वहां से इतना आसान पूछ लिया जाएगा, जिस क्वेश्चन को पूरी दुनिया करेगी उस क्वेश्चन को आप छोड़ देंगे क्योंकि आपने वो चैप्टर कंप्लीट नहीं किया था। दो तरीके होते हैं इस कोर्स को खत्म करने के। मैं चाहता तो रेस के केवल दो क्वेश्चन करा देता टाइम एंड डिस्टेंस में, और आप लोग भी खुश हो जाते कि दौड़ के क्वेश्चन कराए हैं और वो आसान आसान क्वेश्चन लेके आ जाता। लेकिन दोस्त मुझे फॉर्मेलिटी पूरी नहीं करनी है, मुझे आप लोगों को धोखा नहीं देना है। एक तो स्किप इसका एकमात्र साधन रास्ता था बाहर निकलने का, एक आपके दिमाग में इन चीजों को डालना साधन था, तो मैंने आपके दिमाग में डालना इन चीजों को जरूरी समझा। अब मर्जी आप लोगों की है, आप स्वतंत्र हैं, आप फ्री हैं पूरी तरीके से। बेटा आप समझना चाहते हैं चीजों को, सीखना चाहते हैं तो आपको बोर होते हुए भी चीजों को सीखना होगा। बोर है तो तब भी चीजों को सीखना होगा। हर चीज में इंटरेस्ट आ जाए ये भी जरूरी नहीं है। कुछ चीजें जो है हमें मजबूरी वश करनी पड़ती हैं। मजबूरी वश कहने का मतलब है अगर मुझे लगता है कि यहां से क्वेश्चन बनेगा तो मैं उसे हर हाल में सीखूंगा, चाहे मुझे कितनी ही ताकत क्यों ना लगानी पड़े। क्वेश्चन नंबर आठ आप लोगों के सामने हो चुका है। क्वेश्चन नंबर नौ बताइए। एक पॉइंट छह छह का मतलब होता है एक प्लस दो बटे तीन, तीन एकम तीन और दो पांच बटे तीन मीटर पर सेकंड हो जाएगा। ठीक है भाई, क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है, यदि ए बी को चार मीटर की शुरुआत देता है, सौ मीटर की दौड़ है, ये कितनी दौड़ है, सौ मीटर की। ए जो है वो बी को चार मीटर की शुरुआत देता है, यानी ए ने बी से कहा कि लाला चार मीटर आगे जाके खड़ा हो जा। ठीक है, उसने कहा है ए बी को चार मीटर की शुरुआत देता है और फिर भी उसे बारह सेकंड से हरा देता है। क्या मैंने ऐसा क्वेश्चन नहीं कराया? पंद्रह सेकंड में हरा दिया था, क्या वो क्वेश्चन नहीं कराया मेरे दोस्त? तो उसने कहा है बी की गति क्या है। ठीक है, बहुत शानदार। फोर्थ क्वेश्चन गलत है सर, फोर्थ क्वेश्चन गलत है सर, ये वाला क्वेश्चन जो है वो गलत है सर। कोई बात नहीं, एक आध क्वेश्चन गलत भी हो जाए बाद में देख लेंगे। ठीक है भाई, चलो यहां देखेंगे सौ मीटर की दौड़ में, सौ मीटर की दौड़ में हो गया। अच्छा ये देखो ए बी को चार और फिर भी उसे बारह सेकंड से हरा देता है, तो बी जो केवल दौड़ा है वो छियानवे मीटर दौड़ा है और छियानवे मीटर दौड़ने में भी बारह सेकंड से हार गया, तो बी एकदम लीचड़ इंसान है, बी एकदम जो है वो ढीला इंसान है। अब ये देखो ए जो है इस वाली पूरी दूरी को कितने समय में तय कर लेगा, भाई ये तो इतनी दूरी तय करेगा। तो अगर मैं ए का समय आप लोगों से पूछूं तो आप कहेंगे 100 मीटर की दूरी तय की है, और बेटा ए की चाल कितनी है, पांच बटे तीन मीटर पर सेकंड है, पांच बटे तीन मीटर पर सेकंड आप लोगों को दी हुई है। मीटर से मीटर उड़ाया, पांच दूनी दस, यानी कि ए की जो समय आ गया वो साठ सेकंड आ गया। अब ए का समय 60 सेकंड आ चुका है, फिर भी 12 सेकंड से बी को हरा दिया है, तो क्या बी ने जो समय लिया होगा वो बहत्तर सेकंड का समय लिया होगा। और बी ने दूरी कितनी की है, बी ने टोटल दूरी ही छियानवे मीटर की दूरी तय की है, तो बी की चाल कितनी आ जाएगी, चाल बराबर दूरी बटे समय होता है, छियानवे मीटर बटे बहत्तर सेकंड आ जाएगा। ऑप्शन मीटर पर सेकंड में ही दिए हैं, बारह अट्ठे छियानवे, बारह छिंग बहत्तर, दो चौक आठ, दो तिया छह और चार बटे तीन का मतलब क्या होता है, एक पॉइंट तीन तीन इस क्वेश्चन का जवाब होता है। एक पॉइंट तीन तीन इस क्वेश्चन का साथी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, क्वेश्चन नंबर दस।
क्वेश्चन नंबर 10 आप लोगों बेटा 1.66 को कैसे चेंज किया, 1.66 को ऐसे चेंज किया है। 0.66 का मतलब ही 2/3 होता है, डिवाइड करो ना, 0.20 आ जाएगा, तीन छिंग अठारह, दो बचेगा, फिर बीस आएगा, तीन छिंग अठारह, तो 0.66 को 2/3 लिखते हैं। 0.33 को बेटा 1/3 लिखते हैं। अगर यहाँ 1.33 होता तो मैं 1 प्लस 1/3 लिख रहा होता। आगे के लिए याद रखिएगा, फटाफट मुझे बताइए क्वेश्चन नंबर 10 क्या हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर 10 क्या हो जाएगा। फटाफट इस क्वेश्चन को थोड़ा सा पढ़ेंगे। क्वेश्चन कहना क्या चाहता है, क्वेश्चन कहना चाह रहा है ए बी से एक सही तीन बटे चार गुणा तेज है, चार एकम चार तीन सात बटे चार, सात बटे चार हो जाएगा। तो ए जो है वो बी से, ए जो है वो बी से, ए जो है वो बी से, ये चार है तो ये सात हो जाएगा। क्या ये हो जाएगा? अगर मैं इनकी चाल की बात करूं तो ये इससे, ये देखो ए बी से इतना गुना तेज दौड़ता है, तो मतलब अगर ये चार दौड़ता है तो सात गुना तेज दौड़ता है, तो ये सात गुना, A runs one S fast, हाँ सात गुना हो गया, इतने गुना तेज दौड़ता है। यदि ए बी को 30 मीटर की शुरुआत देता है तो विजेता बिंदु कितनी दूर होना चाहिए? यहां से सुनिए ध्यान से, ये विजेता बिंदु है, यहां पे रेस जो है वो जीती जानी है। ए जो है वो बी को 30 मीटर की शुरुआत देता है, यहां बी को खड़ा कर देता है, ए यहां खड़ा हो जाता है और 30 मीटर की शुरुआत देता है। ठीक है भाई, कितनी दूर होना चाहिए ताकि ए और बी दोनों एक ही समय पर वहां पहुंच सकें? ए की चाल कितनी है? 7 मीटर है। ए की चाल कितनी है? 7 मीटर प्रति सेकंड मान लेते हैं, चाल ही तो दे रखी है। और बी की चाल कितनी मान लेते हैं? 4 मीटर प्रति सेकंड हम लोग मान लेते हैं। मान लेते हैं क्या? उसने कहा है कि दोनों एक ही समय पर पहुंचे, दोनों एक ही समय पर पहुंचे, तो ये कितनी दूर हम लोगों का होना चाहिए? अच्छा एक बात मुझे बताओगे, एक काम करते हैं, एक काम करते हैं, अगर दोनों का समय समान है, थोड़ा सा यहां देख लीजिए, अगर दोनों का समय समान है तो ये चाल का है, जो चाल का अनुपात है वही दूरी का अनुपात हो जाएगा। देखो चाल होती क्या है, चाल होती है मेरे दोस्त दूरी बटे समय होती है या नहीं? अगर आपसे मैं ये कहूं कि दोनों समय समान पर पहुंच रहे हैं, समय दोनों का समान है, तो जो चाल का रेशो होगा वही दूरी का रेशो हो जाएगा। तो चाल का रेशो सात चार है तो दूरी का रेशो भी सात चार हो जाएगा। यानी कि बच्चा ए और बी, ए ने सात मीटर की सात यूनिट की दूरी तय करी होगी और बी ने जो है वो चार यूनिट की दूरी तय करी होगी, चार यूनिट की दूरी तय करी होगी, तो इनकी जो रेस में है वो डिफरेंस कितने यूनिट का होगा? तो आप कहेंगे तीन यूनिट का। भाई सात में से चार गया तो तीन यूनिट का डिफरेंस है। उसने कहा है तीस मीटर आगे खड़ा करता है, तो तीन यूनिट की वैल्यू तीस मीटर दी है, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? दस मीटर हो जाएगी। तो पूरी यात्रा की दूरी पूछ रहा है, तो सात यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? तो आप कहेंगे सत्तर मीटर हो जाएगी। Option number D is the correct answer. Option number D क्या होगा इस क्वेश्चन का साथी? बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। उसने कहा ए बी से इतने गुना तेज दौड़ता है, तो अगर बी चार से दौड़ता है तो ए सात से दौड़ता होगा। उसने कहा है ए और बी दोनों एक ही समय पर पहुंचे, यानी समय समान हो। जब समय समान होता है तो जो चाल का रेशो होगा वही दूरी का रेशो हो जाएगा, हो जाएगा या नहीं? अगर दूरी का भी वही रेशो है मेरे दोस्त, तो ए जो है वो सात यूनिट की दूरी तय करता होगा और बी जो है वो चार यूनिट की दूरी तय करता होगा। कल वाला डाउट क्वेश्चन नहीं बताया बेटा, कल वाला डाउट क्वेश्चन कौन सा था एक बार बताना। तीन यूनिट आगे खड़ा कर रहा है, उसने कहा है तीस मीटर आगे खड़ा करता है, एक यूनिट की वैल्यू दस मीटर है, तो सात यूनिट की वैल्यू सत्तर मीटर हो जाएगी। ठीक है, आ गया क्वेश्चन समझ में। इसके जैसा ही एक और क्वेश्चन मैं आप लोगों को करा रहा हूं मेरे दोस्त, एक और क्वेश्चन करा रहा हूं। पहले आप इस क्वेश्चन को मुझे बताइए, इस क्वेश्चन का जवाब क्या होगा, फटाफट बताइए। ये जो है आप लोगों को दिया हुआ है, ये जो है, हाँ देखिए मैं आप लोगों को बताऊं कि कुछ क्वेश्चंस आप लोगों के जैसे छलांग वाले क्वेश्चन है, कुत्ता जितने टाइम में इतनी छलांग लगाता है, बंदर उतने टाइम में इतनी छलांग लगाता है, तो छलांग वाले क्वेश्चन आपके बचे हुए हैं। जो खंबा चढ़ने वाले क्वेश्चन आप लोगों के बचे हुए हैं। एक आपका मॉक टेस्ट में आया था कि दो व्यक्ति एक ही दिशा में जा रहे हैं, उनको एक ट्रेन जो है इतने इतने सेकंड पे पार करती है, एक वो क्वेश्चन बचा हुआ है। तो कल जो है वो मिसलेनियस क्लास लूंगा, कल जो है वो सारे के सारे जो है वो खत्म हो जाएंगे। ठीक है, ये क्वेश्चन बताइए आप मुझे क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है सर, यूनिट की वैल्यू दस कैसे आई, एक यूनिट की वैल्यू दस कैसे आई है? भाई तीन से डिवाइड करोगे तीस को, फिर वही बात कर रहे हो, फिर मैं सिखा दूंगा तीस को तीन से कैसे डिवाइड करते हैं। तीन एकम तीन, ये कट गया, एक जीरो बची तो ये आ गया, तो तीस को जब तीन से डिवाइड करेंगे तो दस आएगा, है ना। आगे से मत पूछना मेरे दोस्त। चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह बताइए फटाफट, क्या कह रहा है क्वेश्चन। हाँ क्वेश्चन ये कह रहा चाह रहा है मेरे दोस्त कि पंद्रह सौ मीटर की दौड़ में यदि वाहन P वाहन Q को दो सौ मीटर की शुरुआत देता है, यानी अगर एक पंद्रह सौ मीटर की रेस है, ये टोटल रेस कितने मीटर की है, पंद्रह सौ मीटर की है, और P जो है वो Q को दो सौ मीटर की शुरुआत दे देता है, यानी P यहां रहता है और Q जो है वो यहां रहता है। ठीक है भाई, 200 मीटर की शुरुआत देता है तो वाहन पी 8 सेकंड से दौड़ जीत जाता है। भाई 200 मीटर की शुरुआत देता है तो 8 सेकंड पहले पहुंच जाता है, 8 सेकंड से दौड़ जीत जाता है। कौन जीतता है? पी जीतता है। ऐसा क्वेश्चन ने बोला है। आगे क्या कह रहा है, वैकल्पिक रूप से यदि वाहन पी वाहन क्यू को 400 मीटर की शुरुआत दे दे, इस बार जो है वो शुरुआत जो है क्यू को 400 मीटर, उससे कहता है एक काम कर, तू जाके 400 मीटर आगे खड़ा हो जा। पहले तो मैंने तुझे 200 मीटर आगे खड़ा करके जब 8 सेकंड से हरा दिया था, अब एक काम कर तू 400 मीटर आगे जाके खड़ा हो जा, अब देखता हूं तू कितना बड़ा धावक है। यदि वाहन पी वाहन क्यू को 400 मीटर की शुरुआत देता है तो दौड़ जो है वो डेड हिट में समाप्त होती है, यानी बिल्कुल समय पर समाप्त होती है, दोनों बिल्कुल समय पर पहुंचते हैं, दोनों बिल्कुल समय पर। डेड हिट का मतलब है किसी ने नहीं हराया, दोनों बिल्कुल समय पर पहुंचे। यानी क्या डिफरेंस आप लोगों को देखने को मिला? आपने ये डिफरेंस देखा कि जब इनके बीच का गैप 200 मीटर का होता था तो तब ये पी जो है वो 8 सेकंड से हार जाता, जीत जाता था। लेकिन जैसे ही इनके बीच का गैप 400 मीटर हुआ तो ये जो है बिल्कुल समय पर पहुंच गए। यानी ये जो 200 मीटर की दूरी है ये 8 सेकंड में तय होती है। ये 8 सेकंड जो कम हुए किस वजह से हुए? क्योंकि क्यू जो है वो 200 मीटर आगे खड़ा कर दिया था। ये बात मुझे पता चल चुकी है कि क्यू जो है इस 200 मीटर को 8 सेकंड में तय किया होगा, तभी तो वो समय पर, समान समय पर पहुंचा है। देखो ध्यान से फिर से, पहले क्यू यहां खड़ा था, अब क्यू से कहा तू आगे 200 मीटर और खड़ा हो जा, 400 मीटर बोला है, अब वो समान समय पर पहुंच रहा है। ये 8 सेकंड का गैप जो है ये खत्म हो रहा है। तो ये 8 सेकंड का गैप क्यों खत्म हुआ होगा? ये 8 सेकंड का गैप इसलिए खत्म हुआ होगा क्योंकि क्यू को 200 मीटर आगे खड़ा कर दिया है। तो क्यू की चाल क्या आ जाएगी? क्यू जो है वो 200 मीटर की दूरी को 8 सेकंड में तय करता है। इस बात को मेरे दोस्त आप लोग बहुत अच्छे से समझ गए होंगे। अब क्वेश्चन पूछना क्या चाह रहा है? क्वेश्चन ने कहा है वाहन पी को 1500 मीटर चलने में कितना समय लगता है, वो आपसे ये पूछना चाह रहा है। तो आप यहां से देखिए क्यू की चाल निकालिए, क्योंकि चाल निकाल देंगे तो मेरे दोस्त कितना हो जाएगा, 4 से काटेंगे 50 बार, 4 से काटेंगे 2 बार, 2 से काटेंगे 25 बार कटेगा। तो 25 मीटर पर सेकंड जो है वो क्यू की चाल आ चुकी है। जब 200 मीटर, अब हम क्या करते हैं, अब हम क्या करते हैं, उसने कहा है वाहन, हाँ गोली वाले क्वेश्चन मैंने करा दिए हैं। अब आप ये देख लो, अब आप ये देख लो मेरे दोस्त कि वाहन पी को 1500 मीटर चलने में कितना समय लगता है। वाहन पी को, पी का समय निकालना है तो वाहन पी का हमें चाल आनी चाहिए। चाल कैसे निकालेंगे?
अच्छा अच्छा एक बात मुझे बताइए, क्या आप लोग ये पता लगा रहे हैं कि जब 200 मीटर की शुरुआत दी थी तो क्यों जो है 1300 मीटर दौड़ा था, फिर भी 8 सेकंड से हार गया था, फिर भी 8 सेकंड से हार गया था। तो अगर मैं इसका समय निकाल लूं, 1300 का समय निकाल लूं, क्यू को कितना समय लगा है 1300 मीटर की दूरी तय करने में, तो समय बराबर 1300 मीटर की दूरी तय की है, किस चाल से तय की है, 25 से, 25 पंजे 125, 25 दूनी 50, यानी क्यू जो है यहां से यहां तक 52 सेकंड में आता है, फिर भी 8 सेकंड में 8 सेकंड से हार जाता है, यानी 8 सेकंड लेट पहुंच रहा है। भाई 60 मत लिख देना, अगर क्यू जो है वो 52 सेकंड में पहुंचा है और हारा हुआ व्यक्ति है तो इससे पहले 8 सेकंड पहले जो है वो पी पहुंच चुका होगा, पी पहुंच चुका होगा, तभी क्यू को 8 सेकंड से हराया होगा। तो जोड़ना नहीं है दोस्त, दोबारा समझो, अगर पी बावन से क्यू बावन सेकंड में पहुंचा है और आप पी को 60 सेकंड में पहुंचा रहे हो तो पी हारा हुआ व्यक्ति है, जबकि पी हारा नहीं है, पी ने तो 8 सेकंड से क्यू को हराया है, पी ने तो 8 सेकंड से क्यू को हराया है, इसलिए पी जो है वो 8 सेकंड पहले क्यू से पहुंचा होगा। अगर क्यू 52 सेकंड में पहुंचा है तो ये 8 सेकंड कम 44 सेकंड में पहुंचा होगा। मैं फिर से आप लोगों को समझा रहा हूं, पहले पी ने क्यू को 200 मीटर की शुरुआत दी और फिर पी ने क्यू को तो 8 सेकंड से क्यू को हरा दिया, फिर पी ने क्यू को 400 मीटर की शुरुआत दी, तो अब डेड हिट पर पहुंचते हैं, समान समय पर पहुंचते हैं। तो हमें यह समझ में आ गया कि क्यू ने ये 200 मीटर आगे खड़ा हुआ तो ये 8 सेकंड का समय जो है वो कवर कर लिया। तो क्यू 200 मीटर की दूरी 8 सेकंड में तय करता है, तो क्यू की चाल ये आ गई। तो क्यू 1300 मीटर की दूरी कितने समय में तय करेगा, 52 सेकंड में, यानी वो यहां से यहां 52 सेकंड में पहुंचेगा, फिर भी 8 मिनट से 8 सेकंड से हार जाएगा। तो ए जो है वो 44 सेकंड में पहुंच गया होगा, ए जो है वो 44 सेकंड में पहुंच गया होगा। ठीक है, बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर 12, क्वेश्चन नंबर 12, इस क्वेश्चन का जवाब आप लोग मुझे दे देंगे, फटाफट बताएंगे, फटाफट। हाँ, स्क्रीनशॉट ले लो, ये लो स्क्रीनशॉट, स्क्रीनशॉट ले लो बेटा। सीजीएल 2022 में आप लोगों से पूछा है। चलिए इस क्वेश्चन को थोड़ा सा समझिए, क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। आ, क्लास छोड़ दें, चलो क्लास छोड़ देते हैं। ऐसा ही है, मैंने रेशो बनाने के लिए बताया, जब भी ए बी को इतने मीटर से हराता है, बी सी को इतने मीटर से हराता है, तो ऐसे क्वेश्चन को हमेशा रेशो से करने हैं। तो ये क्वेश्चन का जवाब आपको एच डब्ल्यू में देना है, मतलब कमेंट बॉक्स में देना है। कल जो चलेगी वो नाव तथा धारा चलेगी। ये भी टॉपिक ऐसा ही है जो आपको इंटरेस्ट जगाना होगा, लेकिन कुछ क्वेश्चन यहां से पूछा जाता है। कल नाव तथा धारा चलेगी और परसों और उसके नेक्स्ट डे जो है वो मिसलेनियस चलेंगे।
वो मिसलेनियस दोस्त हम लोगों के चल रहे होंगे। दो दिन जो है वो मिसलेनियस हम लोगों का रहने वाला है। जो छूट गया है पोर्शन वो क्वेश्चन मैं उसमें कवर करने वाला हूं। ठीक है भाई, आप लोग यकीन मानिए कि इतना अद्भुत मैथ वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट यूट्यूब पे शायद ही आप लोगों को देखने को मिले। फिर भी आप लोगों को अगर कोई टॉपिक ऐसा लगता है कि जिस टॉपिक में दिक्कत आ रही है तो आप मुझे बताइएगा, मैसेज करिएगा, उस टॉपिक पे जरूर विचार किया जाएगा। कैसी लगी क्लास जरूर बताइएगा। होमवर्क का क्वेश्चन जो है वो जरूर आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। मन करता है तो क्लास को लाइक अवश्य करिएगा, नहीं करता है तो कोई जरूरत बच्चे नहीं, अपने मन के खिलाफ नहीं जाना है। ठीक है भाई, ओके, टाटा बाय बाय बच्चे, मिलते हैं कल सुबह आठ बजे एक बेहतरीन क्लास के साथ।